देश में खाद्य तेल की पर्याप्त उपलब्धता के कारण सोयाबीन प्लांट में सोयाबीन की खरीदी तेज नहीं हो पा रही है, जिसके कारण सोयाबीन के भाव नहीं बढ़ पा रहे हैं। खाद्य तेलों की वैश्विक कीमतों में गिरावट के कारण भारत में इनका भरपूर आयात किया गया था, जिसका खामियाजा सोयाबीन की खेती करने वाले किसानों को उठाना पड़ रहा है। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष सोयाबीन के औसत भाव लगभग एक हजार रुपये प्रति क्विंटल कम है। किसान इस वर्ष भी सोयाबीन की ही खेती करेंगे। इसके अलावा अन्य विकल्प नहीं होने से किसान वर्ग का पूरा ध्यान इसी फसल पर लगा हुआ है। मानसून की बारिश के पूर्व किसान वर्ग अपने खेतों की जुताई करने में लगे हैं। किसान सरकार से मांग कर रहे हैं कि आगामी दिनों में सोयाबीन के भाव में उत्पादक किसानों को नुकसान नहीं हो, इसके लिए सरकार को प्रयास करना चाहिए, क्योंकि तीन साल से किसान वर्ग को सोयाबीन में भाव नहीं मिलने से लागत भी नहीं निकल पा रही है। इसे ध्यान में रखते हुए इस उपज का नया रोड मैप बनाने की जरूरत है। वही अगर देखा जाए तो सोयाबीन के वैश्विक स्टॉक में गिरावट हुई है, लेकिन इस वर्ष ब्राजील, अर्जेंटीना में उपज रिकॉर्ड आई है। अमेरिका में भी अच्छी बिजाई से भाव के गिरावट की संभावना बढ़ गई है। यही कारण है कि सोयाबीन प्लांटों में सोयाबीन खरीदी का भाव जून माह में भी पाँच हजार रुपये पार नहीं कर पाया। सोयाबीन के भाव आने वाले महीनों में कैसे रहेंगे, यह विशेषज्ञ तय नहीं कर पा रहे हैं। व्यापारियों की माने तो सोयाबीन के भाव यदि बढ़ते भी हैं तो बहुत कम मात्रा में बढ़ेंगे। यह भाव पाँच हजार रुपये क्विंटल के आसपास ही रहने वाले हैं। Bureau report, market times TV.